मैं चलिए एक बात बताये जो लिविंग है अ मारे सीब है और सजी में अधिकार दिखाने के लिए एक व्यक्ठिक भी हो सकता है एक से ज्यादा व्यक्ठीक भी हो सकता है नहीं एक वैक्ति का भी अधिकार हो सकता है एक से ज़्यादा वैक्ति का भी अधिकार हो सकता है एक वैक्ति का अधिकार होगा तो उसके लिए हम लोग कहेंगे singular एक मालिक है तो क्या कहेंगे इस pain का मालिक इस company का मालिक इस घर का मालिक एक है singular है कभी कभी एक pain का एक घर का एक company का मालिक एक से ज़्यादा हो जाते हैं और जब एक से ज़्यादा हो जाते हैं तो का बोलते हैं पुल गल बोलते हैं ओके जैसे देखिए न अगर singular हो तो अधिकार दिखाने के लिए किसका यूज़ करते हैं पता है apostrophe S का और अगर plural हो अधिकार दिखाने के लिए किसका यूज़ करते हैं only apostrophe ठेक है singular पे अधिकार दिखाएंगे apostrophe S लगा के पूल डल पे अधिकार दिखाएंगे only apostrophe लगा के इसलिए घबडा रहे थे न उस समय आप आया न और कहें कहा धीरे धीरे होले होले आईए एक्जामपल जैसे देखिए वाइज होस्टल वैसे गलत है लेकिन एक्स्ट्रा दिमाग लगाईएगा तो चल सकता है मदब इस होस्टल का मालिक लड़का है वैसे वाइज होस्टल लिखना गलत है है ना वाइज होस्टल को अगर लिखना है तो ऐसे लिखना चाहिए वाइज होस्ट्राफी होस्ट्राफी है ना तो यह क्या हो गया मन सिंपली वे में यह रॉंग होगा यह राइट होगा अगर एक्स्ट्रा दिम्हा लगा है यह हो गया कोondere लड़का है हॉस्ट्ल का माले लड़के लोग राते हैं मतलब यहह उस्ट्ल जो है किसा है यह लड़को का है लड़के लोग का उस्ट्ल thirsty ठैख जैसे अपना कासिपूर्वड में सब्सक्राइब कोचिंग अब बहुत सारे लोग ऐसे लिखते हैं गल्साइश को रोड का सीपूर समस्ती पूर ऐसे अई से देखें लिखा हुआ आज के बाद कोई अगर लिख दे ऐसे गल्साइश को लोड उसका पुस्टर बिलेड से फार दीजिएगा अगर पकड़ेगा गलत का है लिखे हुए है ना अभी उतरिये देखिएगा कम से कम ना दस में साथ बैनर ऐसे दिख जाएगा लिकल रहेगा गल्स हाई स्कूल डोड तो गल्स गल्स इसकूल है ना लड़कियों का इसकूल रॉंग हम है सिंपली वे में एक साथ दिम्याग लगता है मतलब यह इसकूल का मालकी लड़की है है ना और वैसे हम लोग क्या करेंगे इसको गल्स इसकूल सही के लिए ना बात समझ में आया क्या यह सही इसका मतलब लड़कियों का इसकूल है कोई कोई दो दो लगा देता है वह डबल पागल आप लोग नहीं लगाईएगा तो आप लोग का किजिएगा तो उसकों तो गल्स इसकूल अगर दो लगा दिया तो गल्स हो जाएगा तो आप लोग दो नहीं लगाईएगा और कोई अगर ऐसे लिखा होगा परचार में फार दिजिए गा ठेक चलिए तो हम लोग को यह मेरे ख्यास से अधिकार दिखाने में अब आप लोग को कोई प्रभल्म हो नहीं सकता पुज झाली झाली